सब्सक्राइब कीजिए Anu Tech Brand चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, क्या आप भी रेडमी फ़ोन यूज़ कर रहे हैं? अगर आप रेडमी फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो आपके साथ भी वही प्रॉब्लम हो रही होगी जो मेरे साथ हो रही है, क्योंकि रेडमी के फ़ोन में कई दिनों से अपडेट्स वगैरह आ रहे हैं। जो जब से पहले तो आया अपडेट miui 11 का, miui 11 में ringtone सेट करने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। उसको हम लोग कैसे भी, उस पर भी मैंने वीडियो बनाया था कि miui 11 में ringtone कैसे सेट करें, तो उसमें तो ठीक था। उसके बाद फिर से जब ये miui 12 का जब अपडेट आया उसके बाद भी ringtone सेट करने में हमें बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। हमें लग रहा था कि जब और आगे अपडेट होगा तो ठीक होगा, लेकिन अभी भी वही सेम प्रॉब्लम चल रही है। तो आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप अपने जो रेडमी के फ़ोन्स हैं, कोई भी फ़ोन हो, सभी फ़ोन में रेडमी का कोई भी फ़ोन हो, सब में ये प्रॉब्लम आ रही है। तो रेडमी का आप कोई भी फ़ोन यूज़ करते हैं, आपके लिए वीडियो ये वाली बहुत ही ज़्यादा अच्छी होने वाली है। मैं आपकी सारी डाउट्स दूर कर दूंगा और आप ringtone आसानी से सेट कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों, आपको पहले ही बता दूं कि वीडियो को स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, फिर आप कहेंगे कि वीडियोज़ फेक बनाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले मैं प्रूफ के लिए आपको दिखा देता हूँ कि ये जो मेरा फ़ोन है वो रेडमी का ही है। रेडमी का miui 12 version में मैं आपको ये सेटिंग करके बताऊँगा। तो पहले मैं जाता हूँ सेटिंग्स में और यहाँ पे मैं जाऊँगा अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन में यहाँ पर आप देख सकते हैं miui version 12.0.2 stable करके है और यहाँ पर नीचे है ये 12.0.2.0, ठीक है। इसमें मैं आपको ये सेटिंग करके बताऊंगा, आपको ringtone सेट करके दिखाऊंगा। तो मैं आ जाता हूँ यहाँ से बैक। उसके बाद यहाँ पर आप आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन, जिसमें से सिंपली पहले हम ringtone सेट करते थे। यहाँ पर आपको ringtone का ऑप्शन मिल जाएगा। ringtone में यहाँ पर प्री इंस्टॉल्ड रिंगटोन्स और उसके बाद ये जो आप ऑनलाइन ringtone यहाँ से आप लगा सकते हैं, लेकिन आप हमें जो लगाना है वो लोकल ringtone लगाना है। तो यहाँ पर चूज़ लोकल ringtone पे आप क्लिक करिए। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन नहीं आ रहा है तो भी मैं आपको एक सेटिंग इसके बाद बताने वाला हूँ, आप वो देख लीजिएगा, जिससे आपके फ़ोन में ये सेटिंग आ जाएगी लोकल ringtone सेट करने का। तो यहाँ से आप तीन तरह से ringtone सेट कर सकते हैं, एक रिकॉर्डर से, एक फाइल मैनेजर से, एक म्यूज़िक से। तो मैं सिंपली म्यूज़िक अपना ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से म्यूज़िक ओपन किया और जैसे यहाँ पर मेरे सामने इतना सारा ringtone है, मैं यहाँ से कोई से भी ऐसे सिलेक्ट करूँगा और ओके कर दूँगा। तो ये हमारा जो ringtone है वो यहाँ पर आ गया, ये ऊपर, ठीक है, ये हमारा ringtone है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली ये अप्लाई का जो ऑप्शन है यहाँ से अगर जब तक आप अप्लाई नहीं करेंगे तब तक आपका ringtone सेट नहीं होगा। तो आप यहाँ से अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करिए। अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कौन से सिम कार्ड के लिए ये ringtone सेट करना है, तो सिम वन के लिए सेट करना है तो इसको सिम वन पे कर दीजिए। अगर दोनों के लिए आपको करना है तो फिर से अप्लाई करिए और सिम टू के लिए भी सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर जो मेरा ringtone है उसमें सिम वन टू दोनों लिखकर सेट हो चुका है। अब जब कॉल आएगी तो मेरा ये ringtone बजेगा। तो इस तरह से मेरा ringtone हो गया सेट। अब मैं आपको बताऊंगा कि जिसके फ़ोन में लोकल ringtone सेट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है उसके फ़ोन में वो सेटिंग कैसे लानी है। तो यहाँ से मैं आ जाता हूँ पहले बैक, ये मैं यहाँ से आ गया बैक। अब दोस्तों आपको करना क्या है, आपको यहाँ सर्च बार में सर्च कर लेना है manage apps, sorry manage apps. यहाँ पर देखिए मेरा जो मैनेज ऐप्स है ये ओपन हो गया। सिंपली हम इसको ओपन कर लेंगे। उसके बाद ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च बार में आपको सिंपली सर्च कर लेना थीम्स। जैसे मैंने पिछले वीडियोस में बताया है, मेरा पिछला वीडियो आप देख सकते हैं, उसमें मैंने इसी तरह से बताया है। सेम आप इसी तरह से फिर से वो ला सकते हैं ringtone का सेटिंग जो है हमें लोकल ringtone सेट करने का जहाँ से ऑप्शन मिलता है। तो थीम्स में आपको सिंपली जाना है। उसके बाद यहाँ पर एकदम नीचे आपको तीन ऑप्शन मिलता है, force stop, uninstall updates and clear data. तो सिंपली आपको अनइंस्टॉल अपडेट्स कर देना। उसके बाद पहले क्लियर डाटा करेंगे और उसके बाद क्लियर कैचे ओके करना है। उसके बाद यहाँ पर अनइंस्टॉल अपडेट्स कर देना है। जैसे ही आप अनइंस्टॉल अपडेट्स करेंगे, आपको पहले मैं आता हूँ बैक, आपको ये वाली जो सेटिंग है लोकल ringtone सेट करने का दिखाता हूँ अभी, ये लोकल ringtone सेट करने का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीका है, आप भी अपने फ़ोन में आसानी से ऐसे सेट कर सकते हैं, बाकी कुछ नहीं करना है, बहुत ही आसान है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मुझे लगा था कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपको बताना चाहिए, क्योंकि आप भी प्रॉब्लम में होंगे। मुझे भी बहुत प्रॉब्लम हो रही थी, लेकिन मैं थोड़ा सा देखा इधर उधर से तो ऐसे सेट करते करते मुझे पता चल गया कि यहाँ से सेट करना है। तो इसी तरह से आप भी अपने फ़ोन में मनपसंद ringtone लगाइए और इन्जॉय करिए अपने ringtone को। तो मिलते हैं एक और ऐसे कमाल के वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम एंड बाय बाय।